उत्पादन कर सकते हैं या फिर गोबर गैस अपन कैसे उपयोग करते हैं। नॉर्मली तौर पर अगर गाँव में अपन देखते हैं तो बहुत ही कम जगहों पर इस गैस का अपन उपयोग करते हैं, लेकिन अपन खाद का उपयोग करके भी करंट का उपयोग बना सकते हैं।
धन्यवाद पुष्कर की डबो। इसी के साथ में हम आपको आगे की प्रक्रिया दिखाते हैं। ये टैंक है जिसके अंतर्गत गोबर को डाला जाता है। ये पानी का टैंक है। यहाँ पर गोबर का गोल बनाया जाता है और इस टैंक में स्टोर किया जाता है। इसके अंतर्गत धीमी गति से गोबर गैस बनती है। इस वाल के द्वारा जो गैस होती है वो निकलकर उस गुब्बारे में इकट्ठा होती है, जो जनरेटर के द्वारा उसको बिजली में कन्वर्ट किया जाता है। ये पूरा एरिया गोबर गैस का है। ये देखिए, ये गोबर का गोल भरा हुआ है। जी दोस्तों, अब हम पहुंचे हैं हमारे vermicompost plant में, जहां पर गोबर की खाद को केचुए द्वारा vermicompost में कन्वर्ट किया जाता है, जिसमें नाइट्रोजन की मात्रा बहुत अधिक होती है। हम आपको बताते हैं, ये देखिए
ये देखो, ये खाद आप देख पा रहे हो ना, देख पा रहे हो ये खाद गोबर का खाद है।
जी बिल्कुल, ये आप देख सकते हो कि ये जो गोबर को डाल रखा है इसके अंतर्गत केंचुए है जो इसको धीमी गति के द्वारा खाकर vermicompost में तैयार करते हैं और इस छलनी में
और इसके बनने की प्रक्रिया 90 दिन लगती है, लगभग 3 महीने।
इसको छानकर छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट किया जाता है, जो इसको वहां पर ये देखिए इकट्ठा कर रखा
इस खाद की रेट मात्र 7 से 8 रुपए किलो। अब देख लो आप,
है। आप इसको खरीद सकते हो हमारे cvas navania college से।
7 से 8 रुपए किलो में vallabhnagar में स्थित है। संपर्क करें अधिक जानकारी के लिए पुष्कर की 8003010058।
धन्यवाद पुष्कर जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। हम आपका बहुत बहुत आभार करते हैं।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।